जोहार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है JK STUDY चैनल में। और हमने कल से jssssccgl की तैयारी शुरू की है और आज का जो क्लास होगा वो है झारखंड के साहित्यिक स्रोत के बारे में। तो आज के क्लास में हम देखेंगे कि झारखंड का, आ, झारखंड के बारे में साहित्यों में किस तरह का उल्लेख किया गया है, हमें झारखंड के बारे में साहित्यिक स्रोत क्या-क्या है, इन सब के बारे में हम आज के क्लास में देखेंगे। तो बिना किसी देरी के आज के क्लास को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, वैदिक साहित्य में छोटा नागपुर के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? वैदिक साहित्य में छोटा नागपुर के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? तो ऑप्शन देखेंगे, पहला है किकट, दूसरा है खुखरा और तीसरा है पुंड और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, खुखरा। तो इसका वैदिक साहित्य में छोटा नागपुर के लिए खुखरा शब्द का प्रयोग किया जाता था। ठीक है, आगे चलेंगे। दूसरा क्वेश्चन है, महाभारत के फिल इन द ब्लैंक्स पर्व में छोटा नागपुर के लिए पुंडरीक शब्द का वर्णन हुआ है। तो यहाँ पे हम लोग को रिक्त स्थान भरना है। तो महा महाभारत में कौन सा पर्व है जिसपे छोटा नागपुर के लिए पुंडरीक शब्द का प्रयोग किया गया है, ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन देखेंगे, राज विजय, दूसरा है कर्ण विजय और तीसरा है दिग्विजय और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर तीन, दिग्विजय पर्व के बारे में। तो दिग्विजय पर्व में छोटा नागपुर को पुंडरीक शब्द या मतलब पुंडरीक देश करके इसका वर्णन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया है? महाभारत में झारखंड को क्या कहा गया है? जैसा पिछला क्वेश्चन था उसमें महाभारत के दिग्विजय पर्व के बारे में पूछा है और यहाँ पे महाभारत के बारे में पूछा है, इसमें आप लोग कंफ्यूज नहीं होइएगा। तो ऑप्शन देखेंगे, पशु भूमि, पहाड़ भूमि, नदी भूमि या जनजातीय भूमि। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, पशु भूमि। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने तारीख ए फिरोज शाही की रचना की है? यह एक साहित्य है, एक पुस्तक है तारीख ए फिरोज शाही। यहाँ पूछा जा रहा है कि ये तारीख शाही, तारीख ए फिरोज शाही के रचनाकार कौन है? पहला है अबुल फजल, दूसरा है शम्स ए सिराज अफीक, तीसरा है मलिक मोहम्मद जायसी और चौथा है अब्दुल हमीद लाहौरी। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा शम्स ए सिराज अफीक। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी रचनाओं में झारखंड शब्द का उल्लेख एक पद में आया है? तो यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा रचनाकार है, है ना, और इसमें इसका रचनाकार कौन है जिसमें उसका एक पद में झारखंड शब्द का उल्लेख मिला है। ऑप्शन है कबीरदास, दूसरा है सूरदास और चौथा है रैदास और चौथा है गुरु नानक। तो इसका सही जवाब क्या होगा? कबीरदास। कबीरदास कौन थे? एक कवि थे, उसका कवि थे और उसके कविता में एक पद में झारखंड शब्द का उल्लेख हमें देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, the Neolithic pattern in the pre history of India किसकी एक पुस्तक है या एक पुस्तक का नाम है? तो इसके रचनाकार कौन है, इसके लेखक कौन है, ये पूछा गया है। तो ऑप्शन है बोरमैन, दूसरा है डी एन मजुमदार, चौ-, तीसरा है एस सी रॉय और चौथा है जेम्स डाल्टन। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा बोरमैन। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसकी पुस्तक में चेरो, खरवार एवं भूमिज आदि जनजातियों के बारे में उनके झारखंड आगमन और सांस्कृतिक संबंधी जानकारी प्राप्त होती है? तो इसमें कौन सा है, किसका पुस्तक है, कौन सा लेखक है जिसके पुस्तक में ये सब के बारे में, जनजातियों के बारे में उल्लेख मिलता है, ये पूछा गया है। इसका सही जवाब होगा option number D, D N Majumdar. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, द कॉल ऑफ छोटानागपुर के लेखक कौन है? द कॉल ऑफ छोटानागपुर के लेखक कौन है? अमरनाथ दास, गायत्री मुर्मू, डाल्टन और बोरमैन। तो इसका सही जवाब है डाल्टन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, notes on a tour in Manbhum के रचनाकार कौन है? तभी हम लोग जितने भी क्वेश्चन देख रहे हैं रेगुलर सभी पुस्तक से रिलेटेड है, तो इसमें पूछा गया है कि इस पुस्तक के रचनाकार कौन है। तो ऑप्शन है एल टिकेल, दूसरा है गोपाल रॉय और तीसरा है जेम्स डाल्टन और चौथा है फादर कामिल बुल्के। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, एल टिकेल। यहाँ पे जो मानभूम का देख रहे हैं मानभूम, तो वो आज के वर्तमान के धनबाद के बारे में कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? मुगल काल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन है पुंड, वनांचल, किकट प्रदेश और खुखरा। तो इसका सही जवाब होगा खुखरा। ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर खुखरा। अगला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो ये हो गया आज़ादी से पहले जो क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड है, इससे संबंधित है कि आज़ादी से पहले जब ब्रिटिश शासन था, ईस्ट इंडिया का शासन था, तो उस समय झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका ऑप्शन है छोटा नागपुर, बिहार, बंगाल या कुकुट देश। तो क्या होगा? इसका सही जवाब होगा छोटा नागपुर।
अगला क्वेश्चन है, पद्मावत में झारखंड को किस नाम से उल्लेखित किया गया है? पद्मावत में झारखंड को किस नाम से उल्लेखित किया गया है? ये पद्मावत भी एक पुस्तक है और इस पर एक पिक्चर भी बनी है, आप लोग सभी को जानते हैं। तो इस पुस्तक में, इस साहित्य में झारखंड को एक नाम से कहा गया है, तो क्या नाम है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, झारखंड। तो इसको झारखंड ही कहा गया था इस पुस्तक में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के छोटा नागपुर को किस नाम से संबोधित किया गया है? झारखंड के छोटा नागपुर को किस नाम से संबोधित किया गया है? तो ऑप्शन है कर्कखंड, कर्ण सुवर्ण, दामिन एको वनांचल। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है कर्ण सुवर्ण, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से उल्लेखित किया गया है? अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से उल्लेखित किया गया है? और अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? रचयिता, इसका रचयिता है कौटिल्य, ठीक है। तो ऑप्शन है झारखंड, कुकुट देश या कुकुट या कुकुट लाड या मुंडल। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, कुकुट लाड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ये आखिरी क्वेश्चन है, झारखंड प्रदेश को सर्वप्रथम साहित्यिक उल्लेख कहाँ मिलता है? झारखंड प्रदेश का सर्वप्रथम साहित्यिक उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऑप्शन है ऐतरेय ब्राह्मण, ऋग्वेद, महाभारत, ताम्रपत्र। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, ऐतरेय ब्राह्मण में। ऐतरेय ब्राह्मण में हमें सर्वप्रथम इसका उल्लेख मिलता है साहित्यिक स्रोत में, ठीक है। और ये जो ताम्रपत्र कहा गया है इस पे उत्कीर्ण है झारखंड ताम्रपत्र में, ठीक है। तो आज का क्लास को यहाँ पे समाप्त करते हैं, ये आखिरी क्वेश्चन था। तो जितने भी हम क्वेश्चन देख रहे हैं, थोड़ा रेपिडो फास्ट में हम लोग देख रहे हैं, थोड़ा फास्ट में देख रहे हैं, तो हर एक क्वेश्चन सारे महत्वपूर्ण हैं, सभी इम्पोर्टेंट है। तो हर एक क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से देखिए और समझिए। तो आज के क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं। और आज का क्लास जो था साहित्यिक स्रोत से संबंधित था। तो सभी कोई बने रहिए JK STUDY चैनल के साथ। और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। और हम कल फिर रात आठ बजे एक नए अपडेट के साथ, एक नए क्लास के साथ आपके समक्ष उपस्थित होते हैं। तब तक के लिए आप लोग अपने अपने घरों में रहिए, सुरक्षित रहिए और अपना ध्यान दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।